Hello friends, welcome back my YouTube channel. आज हम यहाँ पर कुछ ऐसे symptoms की बात करेंगे जो काफ़ी समय से जो पुरानी घर की महिलाएँ रहती हैं वो बताती आती हैं कि बेबी बॉय होने पर शरीर में कई चीज़ें ऐसी हैं जो तेज़ी से परिवर्तन होती है और देखकर अनुमान लगाया जा सकता है कि आपको आने वाले समय में बेबी गर्ल होगी या बेबी बॉय। तो हम जितनी भी यहाँ पर बात करेंगे वो दादी माँ और दाई माँ के तजुर्बे के अनुसार ही आपको बताएँगे आज की वो पहले के ज़माने से क्या कहते आ रहे हैं। जब मैंने प्रेगनेंसी कंसीव की थी तो मुझे दादी नानी ने क्या कहा था, उस समय के उनके क्या एक्सपीरियंस रहते हैं बेबी बॉय और बेबी गर्ल में। तो आप वीडियो को लास्ट तक पूरा देखिए। अब ये स्टार्ट करने से पहले मैं ये बताना चाहूँगी, ज़रूरी नहीं कि जो symptoms दादी नानी ने बताए बिल्कुल सटीक हों, लेकिन आप में कुछ symptoms ऐसे दिखाई देते हैं या मिलते हैं तो आपको एक हेल्प मिल जाएगी अनुमान लगाने में कि हाँ आने वाले समय में आपको बेबी बॉय ही कंसीव होने वाला है। और अगर आपके और मेरे सेम symptoms मिलते हैं तो आप उसमें भी अनुमान लगा सकते हैं कि कहीं ना कहीं आप बेबी बॉय को ही कंसीव करने वाले हैं। वैसे यहाँ पर जेंडर प्रेडिक्शन को कोई बढ़ावा नहीं दिया गया है, बेबी गर्ल या बेबी बॉय में कोई भेदभाव नहीं किया गया है, लेकिन काफ़ी सारे पेरेंट्स की जिज्ञासा रहती है, मन में सवाल रहते हैं कि हम जानें कि हमें आने वाले समय में हमारे जो गर्भ में पल रही संतान बेटा है या बेटी, तो कुछ ऐसे symptoms हैं जो आपको बेबी बॉय का ही एक संकेत देते हैं। तो वीडियो को आप पूरा वॉच ज़रूर कीजिए, तभी आपको पूरी इन्फॉर्मेशन मिल पाएगी। इस बीच आपके कुछ क्वेश्चन रहते हैं, आपको कौन से symptoms होते हैं, अगर आप सेकंड बार माँ बनने जा रही हैं, आपके क्या एक्सपीरियंस रहे थे पहली प्रेगनेंसी के समय, तो आप हमें बता सकते हैं। तो यहाँ पर मैं फर्स्ट अपना एक्सपीरियंस शेयर करूँगी, वो है सोने की आपकी स्थिति। अगर आपको लेफ़्ट साइड बहुत अच्छे से नींद आती है, कंफर्ट तरीके से आती है और प्रेगनेंसी के दौरान आपने ज़्यादा से ज़्यादा लेफ़्ट साइड ही आपको नींद आई है और कंफर्ट लगा है, तो ऐसा symptoms बेबी बॉय का ही माना जाता है। सेम symptoms मेरे साथ भी था और काफ़ी सारी महिलाओं के साथ ये वाला जो symptoms है ये बिल्कुल सही होता है कि उनको उल्टी यानी कि बाएँ तरफ ज़्यादा अच्छे से नींद आती है, कंफर्ट लगता है। तो बे कहा जाता है अगर बेबी बॉय आपके गर्भ में है, बेटा होने वाला है, तो आपको उल्टा बायां यानी कि लेफ़्ट साइड ज़्यादा अच्छे से नींद आएगी। सेकंड symptoms की बात करते हैं तो वो है पेट का आकार। अगर आपका पेट का आकार लंबा अंडाकार जैसा दिखाई देता है तो महिलाएँ कहती हैं कि आपको बेटा होगा। वहीं अगर आपका जो पेट है बिल्कुल लंबा है, थोड़ा सा चपटा है और जो लीनिया नाइग्रा लाइन बाहर की तरफ निकल चुकी है, तो इसका symptoms भी दादी नानी ने बेबी बॉय के साथ ही जोड़ा है। कहा जाता है कि उन महिलाओं को बेटा होता है। वहीं अगर पेट गोल रहता है, लीनिया नाइग्रा लाइन बनी हो या ना बनी हो, लेकिन आपको बेटी होगी ऐसा कहा जाता है। लेकिन ज़रूरी नहीं है कि सभी लोगों को लीनिया नाइग्रा लाइन बने। मेलेनिन की जो मात्रा रहती है अगर शरीर में ज़्यादा है तो आपको डार्क लाइन दिखाई दे सकती है, अगर मेलेनिन की मात्रा कम है तो आपको ये नहीं दिखाई देगी, क्योंकि इसमें बेटा या बेटी दोनों हो सकते हैं।
तो यहाँ पर यही कहना चाहूँगी कि अगर आपका नाभि बटन बाहर की तरफ आ गया है, लिनिया नाइग्रा लाइन बनी है, तो दादी नानी के मुताबिक beta hone ke symptoms को ज़्यादा चांस रहते हैं कि आप बेबी बॉय को ही कंसीव करने वाले हैं। नेक्स्ट symptoms की बात करते हैं तो वो है बेबी की मूवमेंट। अगर बेबी की मूवमेंट आपको बहुत जल्दी महसूस होने लगी है तो कहा जाता है बेबी बॉय बहुत जल्दी मूवमेंट करना चालू कर देते हैं, पैर में ज़्यादा लात पैर चलाते हैं और आपको जो उनकी मूवमेंट है बहुत ज़्यादा तेज़ किक महसूस होती है तो कहा जाता है बेबी बॉय होगा। वहीं अगर किक कम महसूस होती है तो बेबी गर्ल के symptoms से जोड़कर देखा गया है। तो ये सेम symptoms मेरे साथ था। बेबी बॉय बहुत जल्दी मूवमेंट करते हैं, मेरे केसेस में ऐसे ही हुआ है। बेबी गर्ल के समय फाइव मंथ के बाद मूवमेंट महसूस हुई थी, तो यहाँ पर थर्ड मंथ में ही मुझे हल्का सा फड़फड़ाहट लगती थी, तो बेबी बॉय के समय हुआ था। तो ये सेम symptoms दादी नानी के अनुसार मेरे इसमें बिल्कुल सही हुआ है। बेबी गर्ल के समय कम मूवमेंट होती थी और फाइव मंथ में मूवमेंट होने लगी थी। एक नेक्स्ट symptoms की बात करते हैं, वो है मूड में परिवर्तन या चेंज होना। अगर आपको बहुत अच्छा लगता है प्रेगनेंसी के समय आपके चेहरे पर ताजगी आ गई है, यानी कि आपका चेहरे पर क्लीन आ, क्लीन हो गया है, उस पर ग्लो आ गया है, तो कहा जाता है बेबी बॉय से ही इसका symptoms जोड़ा गया है। लेकिन सब महिलाओं में ये symptoms अलग अलग दिखाई देता है। किसी महिलाओं का जो चेहरा रहता है वो थोड़ा ग्लो कम हो जाता है, रूखापन ज़्यादा आ जाता है, चेहरा ब्लैक पड़ जाता है, और वहीं किसी महिलाओं का चेहरे पे ग्लो आ जाता है। तो इसमें कह पाना मुश्किल है, लेकिन मैं अपना symptoms यहाँ पर शेयर करूँगी। जब मुझे बेबी बॉय होने वाला था तो चेहरे पर ग्लो आ गया था, बेटी के समय काफ़ी पिंपल्स हो जाते हैं चेहरों पर। तो ये कुछ ऐसे symptoms हैं जो किसी महिलाओं में बिल्कुल सही होते हैं, किसी में नहीं। तो मुझे बेबी बॉय के समय बहुत ज़्यादा ग्लो आ गया था चेहरे पर, तो ये मेरे साथ हुआ था। हो सकता है आपके साथ इसका अपोजिट हो, तो कुछ ये symptoms आपके साथ अगर सेम रहते हैं तो हो सकता है आने वाले समय में आपको बेबी बॉय हो। और आपको जो भी हो प्रेगनेंसी कंसीव के बाद आप कमेंट्स कर कर ज़रूर बताइए कि आपके क्या एक्सपीरियंस थे और आपको कौन-कौन से symptoms हुए थे। आज की वीडियो में बस इतना ही। कुछ क्वेश्चन है तो आप कमेंट्स बॉक्स में जाकर पूछ सकते हैं और अपने एक्सपीरियंस ज़रूर शेयर कीजिए।